नमकीन गोश्त से बनाते हैं आज शाही वाइट Mutton pulao की रेसिपी। ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें नमकीन गोश्त को तैयार कर लेना है। इसके लिए मैं ले रही हूँ आधा किलो Mutton. प्रेशर कुकर में इसे बना लेंगे। खड़े मसालों में इसमें डालेंगे लौंग छः से सात है, दो है तेज़पत्ता, हरी इलायची लेंगे तीन, दो है काली बड़ी इलायची, हरी इलायची और काली बड़ी इलायची को खोल कर डालेंगे। दालचीनी का दो इंच का टुकड़ा है, जायफल का छोटा सा एक पीस ले लेते हैं और एक पूरी ये जावित्री ले लेंगे। खड़े मसालों के साथ ही डालेंगे तीन हरी मिर्च, एक मीडियम साइज की प्याज है पतले स्लाइसेस में कटी हुई, इसे डाल देते हैं। एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल लेंगे। नमक Mutton के हिसाब का डाल लेते हैं और इसमें पानी डाल लेंगे दो कप। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर Mutton को पका लेंगे 30 से 35 मिनट तक, या फिर आप इसे 5 से 6 सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पर पका सकते हैं। Mutton अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे। अब ये Mutton को इस यखनी में से निकाल कर हटा लेते हैं और यखनी को छान कर इसे अलग कर लेंगे। तो Mutton और यखनी रेडी है। अब शाही पुलाव बनाने की तैयारी करते हैं। इसके लिए लेंगे एक चौथाई कप तेल, इसमें भी कुछ खड़े मसाले डालेंगे। दो है स्टार फूल, छह से सात है हरी इलायची, पाँच से छह है लौंग और दालचीनी का दो छोटा टुकड़ा ले लेते हैं। ये खड़े मसाले डालने के बाद एक मीडियम साइज की प्याज को पतले स्लाइसेस में काट कर डाल लेंगे। प्याज को हमें ज्यादा नहीं फ्राई करना है क्योंकि पुलाव का कलर हमें व्हाइट रखना है। तो ये पकाते हुए हल्की सी गुलाबी हो जाए तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को करीब आधे मिनट के लिए चलाते हुए पका लेते हैं। अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए इसके बाद हम इसमें Mutton डाल देंगे। Mutton को अब हाई फ्लेम पर सारी चीज़ों के साथ अच्छी तरह से भून लेना है। करीब दो से तीन मिनट के लिए Mutton को अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और फेंटा हुआ दही डाल देते हैं इसमें। ये आधा कप दही है। दही डालने के बाद एकदम लो फ्लेम पर ही दही को अच्छी तरह से Mutton के साथ मिक्स कर लेंगे। दही अच्छी तरह से जब Mutton के साथ मिक्स हो जाए फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और तेल सेपरेट होने तक दही के साथ Mutton को चलाते हुए पका लेना है। तेल जैसे ही सेपरेट होने लगे Mutton से हमें इसमें डाल देना है पाँच से छह हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई। एक बड़ा चम्मच भरकर डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च, एक चम्मच भरकर डालेंगे जीरा और आधा चम्मच डालेंगे सौंफ। फिर से सारी चीज़ों को चलाते हुए मिक्स कर लेना है और फिर से इसे भून लेते हैं बस दो मिनट के लिए। Mutton अच्छी तरह से मसालों के साथ भुन जाए इसके बाद हम इसमें यखनी डाल देंगे। यखनी और पानी मिलाकर करीब चार कप डाल लेते हैं।
हाई फ्लेम पर इसे पका लेते हैं। यखनी में अच्छा सा बॉयल आ जाए, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा किलो चावल। ये करीब ढाई कप चावल है जिसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगो कर वॉश कर लिया है। इसका सारा पानी ड्रेन करके इसमें डाल देते हैं। नमक चावलों के हिसाब का डाल देंगे। हल्के हाथों से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। जब पानी और चावल का लेवल आप देखें कि एक जैसा होने लगा है, तब हम इसमें फ्रेश क्रीम डालेंगे। आप चाहें तो घर के दूध की मलाई को फेंट कर भी डाल सकते हैं। तो ये फ्रेश क्रीम मैं ले रही हूँ करीब एक चौथाई कप। फ्रेश क्रीम से पुलाव क्रीमी और रिच बनेगा और एकदम वाइट बनकर तैयार होगा। एक चम्मच डाल देंगे केवड़ा वाटर। अब हल्के हाथों से फ्रेश क्रीम को चावलों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद ढक्कन लगा देंगे और अब पुलाव को दम पर पकने के लिए रख देंगे एकदम लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए। ढक्कन हटा लेंगे। पुलाव अच्छी तरह से पक चुका है। बस अब चम्मच को नीचे से ऊपर चलाते हुए एक बार पुलाव को मिक्स कर लेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाए, बस ये हमारा शाही वाइट Mutton pulao सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे दही वाले रायते के साथ, कचूमर या फिर चटनी के साथ सर्व कर लीजिए।
आज बनाते हैं शाही Mutton Korma की रेसिपी। बहुत ही रिच और मज़ेदार सी रेसिपी है और घर के सिंपल मसालों और चीज़ों से आप बहुत ही शानदार और शाही रेसिपी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो चलें इस रेसिपी को बनाते हैं। इसके लिए पहले लेंगे एक किलो Mutton. ये Mutton को मैंने बोन्स और फैट के साथ लिया हुआ है। आप चाहें तो इसे बोनलेस Mutton के साथ भी बना सकते हैं। इसे अब मैरिनेट करने के लिए पहले इसमें डालेंगे 400 ग्राम दही। ये करीब दो कप दही है। दो बड़े चम्मच भरकर इसमें डालना है लहसुन का पेस्ट। अदरक को हम जूलियन कट करके डालेंगे। इस तरह इसके पतले लंबे पीसेस बनाकर डालेंगे। खड़े मसालों में लेंगे दो काली बड़ी इलायची, छः से सात लौंग है, चार से पाँच डालेंगे हरी इलायची। अब पाउडर मसालों में लेना है एक बड़ा चम्मच भरकर ज़ीरे का पाउडर, दो बड़े चम्मच भरकर जाएगा इसमें धनिया का पाउडर, आधा चम्मच डाल लेते हैं हल्दी का पाउडर, एक बड़ा चम्मच भरकर डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। कलर बहुत अच्छा आ जाएगा इससे कोरमे में। और तीखेपन के लिए डाल लेते हैं एक बड़ा चम्मच भरकर तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर। अब कोरमे के लिए बना लेते हैं एक खुशबूदार मसाला। इसके लिए लेंगे एक स्टार फूल, छोटा सा टुकड़ा है जायफल का, एक पीस है जावित्री का, तीन इसमें है हरी इलायची और एक टुकड़ा ले लेना है दालचीनी का। ये खड़े मसालों को दरदरा सा कूट लेंगे। काफ़ी थोड़ा सा मसाला है इसलिए हम कूट लेते हैं इसे दरदरा सा। ये जो मसाला है इसमें से आधा मसाला हम यहाँ डाल देंगे और आधा मसाला हम बाद में डालेंगे।
एक चौथाई कप इसमें डाल लेते हैं घी और एक चौथाई कप डाल लेंगे इसमें तेल। ये तली हुई प्याज का तेल है। अगर आप चर्बी हटाकर Mutton ले रहे हैं तो तेल की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। अब बस सारी चीज़ों को मिक्स करना है। नमक रह गया है, नमक भी डाल देते हैं Mutton के हिसाब का। अब अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। इसे रख लेंगे एकदम लो फ्लेम पर और ढक देंगे इसे और 40 से 45 मिनट के लिए इसे एकदम लो फ्लेम पर हमें दम पर पकाना है। इसमें पानी हम बिल्कुल नहीं डालेंगे। दही काफ़ी सारा है इसमें और Mutton का पानी भी छूटेगा। इसी पानी में ये पककर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। Mutton करीब 90% तक पक जाए तब तक हम इसे पका लेंगे और फिर ढक्कन हटा लेते हैं। Mutton में काफ़ी सारा पानी अभी भी है, इसलिए मैं इसमें पानी नहीं ऐड कर रही हूँ। अगर Mutton का पानी सूख जाए तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। ये तली हुई प्याज अब लेना है जो है तीन मीडियम साइज़ की। इसे हाथों से इस तरह से क्रश कर लेंगे। तली हुई प्याज को क्रश करके डालने से कोरमा एकदम दानेदार बनकर रेडी होगा। साथ ही इसके मैं थोड़ा सा खोआ डाल रही हूँ, करीब दो बड़े चम्मच भरकर। इससे कोरमा जायके में और शानदार और रिच बनकर रेडी होगा। अब लो फ्लेम पर ही हल्के हाथों से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से प्याज और खोआ जब मिक्स हो जाए मसालों के साथ, तब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। जितना पतला आपको कोरमा चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। अब इसे ढक कर फिर से 10 मिनट के लिए पका लेंगे दम पर, ताकि तली हुई प्याज और खोआ अच्छी तरह से दानेदार हो जाए कोरमे में मिलकर। ढक्कन हटाने के बाद हम वही बचा हुआ आधा मसाला इसमें डाल देते हैं जिसे हमने कोरमे के लिए रेडी किया था। मैं कोरमे को मसालों की खुशबू के साथ ही तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा केवड़ा वाटर भी ऐड कर सकते हैं। बस लो टू मीडियम फ्लेम पर फिर से इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए पका लेते हैं। फ्लेम को बंद कर देंगे और ये शाही Mutton Korma बनकर रेडी हो गया है। पराठा, रोटी, नान, कुलचा के साथ इसे सर्व कर लीजिए। बहुत ही रिच और बेहतरीन जायके का ये कोरमा बनकर रेडी होता है।
आज बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी Mutton की बिरयानी और ये बिरयानी बनाएंगे हम लेयर वाली। तो Mutton Biryani बनाने के लिए पहले Mutton को पका लेंगे। तो सबसे पहले Mutton को हम पका लेते हैं प्रेशर कुकर में। आधा किलो Mutton है ये, इसे डाल देंगे यहाँ पर। नमक डाल देते हैं Mutton के हिसाब का और पानी इसमें ऐड कर लेते हैं करीब डेढ़ कप। बस नमक में Mutton को हम पकाकर सॉफ्ट कर लेंगे। तो ढक्कन लगा देते हैं और पाँच से छह सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पर इसे पका लेंगे। Mutton सॉफ्ट हो जाए इसके बाद ढक्कन हटा लेंगे प्रेशर कुकर का। Mutton और यखनी को अलग कर लेते हैं। अब बिरयानी बनाने के लिए Mutton का कोरमा रेडी कर लेंगे। इसके लिए तेल ले लेंगे आधा कप और खड़े मसालों में लेंगे पाँच हरी इलायची, दो स्टार फूल, एक जावित्री का टुकड़ा, एक चम्मच है ज़ीरा, पाँच से छः है लौंग, आधा चम्मच काली मिर्च, एक है काली बड़ी इलायची और दो छोटा है दालचीनी का टुकड़ा। खड़े मसालों को तेल में डालकर आधे मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। खड़े मसालों का सारा फ्लेवर रिलीज हो जाए तेल में, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसे हमें पका लेना है तेल में। इसका कच्चापन चला जाए तब तक हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो करीब इसे पकाने में आधे से एक मिनट लगेगा। इसके बाद इसमें डाल लेंगे चार मीडियम साइज के टमाटर, जिसे मैंने चार टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही इसके डाल लेते हैं कुछ पाउडर मसाले। एक चम्मच भरकर डालेंगे तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, डेढ़ चम्मच डाल लेना है धनिया का पाउडर, एक चम्मच भरकर डाल लेंगे जीरे का पाउडर और एक चम्मच भरकर डाल लेते हैं गरम मसाले का पाउडर। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। मीडियम फ्लेम पर टमाटर जब मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद हम ढक्कन लगा देंगे और फ्लेम को एकदम लो कर लेते हैं। करीब सात से आठ मिनट के लिए इसे एकदम लो फ्लेम पर पकाएंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। ढक्कन हटाने के बाद इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं टमाटर बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब टमाटर के ऊपर की जो स्किन है इसे इस तरह से निकाल लेंगे। अब फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और इसमें डाल देते हैं आधा कप फेंटा हुआ दही। साथ ही इसके मैं कुछ डाल रही हूँ ये ड्राइड प्लम, ये आलू बुखारे डाल रही हूँ पाँच से छः। इससे बड़ा ही चटपटा टेस्ट आ जाएगा बिरयानी में। हरी मिर्चें भी डाल देते हैं इसमें बीच से स्लिट की हुई तीन से चार डाल लेते हैं। अब लो फ्लेम पर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दही अच्छी तरह से मसालों के साथ लो फ्लेम पर मिक्स हो जाए, इसके बाद फ्लेम को हमें मीडियम कर लेना है और मसाले को अच्छी तरह से हमें भून लेना है। मसालों से आप देख सकते हैं कि तेल सेपरेट होने लगा है। बस इसी टाइम पर हमें इसमें एक कप भरकर तली हुई प्याज डाल लेना है। ये करीब तीन मीडियम साइज की प्याज है। प्याज को क्रश करके डाल लेंगे और मसालों के साथ फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद हम यखनी से निकाला हुआ मटन इसमें डाल देते हैं। मटन को अच्छी तरह से मसालों के साथ मीडियम फ्लेम पर मिक्स कर लेंगे। इसे करीब तीन से चार मिनट तक हम मसालों के साथ भून लेते हैं। मटन अच्छी तरह से मसालों के साथ भुन जाए, इसके बाद जो यखनी बची हुई है वो हमें इसमें डाल लेना है। इस पॉइंट पर आप नमक भी चेक कर लें, अगर आपको नमक कम लगे तो आप इसमें और नमक ऐड कर सकते हैं। एक बार चलाते हुए सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर अब मीडियम टू लो फ्लेम पर पका लेते हैं। जब तक मटन मसालों में पक रहा है चावल बना लेते हैं। तो चावल बनाने के लिए पानी यहाँ पर मैंने गर्म करने के लिए रख लिया है। इसमें आधे नींबू का रस निचोड़ लेंगे। खड़े मसालों में लेंगे तीन से चार हरी इलायची, दो तेज पत्ता, एक काली बड़ी इलायची, एक डाल लेना है दालचीनी का टुकड़ा, नमक दो बड़े चम्मच भरकर इसमें ऐड कर लेते हैं। घी डाल लेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर। अच्छा सा पानी में बॉईल आ जाए और मसालों का फ्लेवर सारा रिलीज हो जाए, इसके बाद हम ये खड़े मसालों को हटा लेंगे। अब भिगो कर धोया हुआ बासमती चावल है ये आधा किलो, इसे डाल देते हैं। फ्लेम को हाई कर लेंगे और चावल को पका लेना है हमें 80% तक। बिरयानी के कोरमे की तरफ आते हैं। ये अच्छी तरह से पक चुका है। बिरयानी का कोरमा इतना पतला होना चाहिए कि ये चावलों पे अच्छी तरह से फैल जाए। अब फ्लेम को बंद कर देंगे। जिस बर्तन में हमें बिरयानी बनाना है इसमें थोड़ा सा घी डाल लेते हैं। घी डालने से चावल नीचे चिपकेंगे नहीं। थोड़ा सा चावल यहाँ पर बिछाएंगे और इसके बाद अब आधा Mutton का कोरमा यहाँ पर अच्छी तरह से फैला लेते हैं। अब जितना चावल बचा हुआ है उसका आधा हिस्सा यहाँ पर डाल लेते हैं। चावल को बिछाने के बाद जो बचा हुआ Mutton Korma है इसे भी यहाँ डाल लेना है। बचा हुआ चावल अब यहाँ पर डालकर अच्छी तरह से इसे फैला लेंगे। ये लेयर वाली बिरयानी है इसलिए मैं यहाँ पर ऊपर से घी नहीं डाल रही हूँ। बस यहाँ पर हम डाल लेंगे केवड़ा वाटर और कलर। तो एक बड़े चम्मच केवड़ा वाटर में मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर लिया है। अब इसे ढक देंगे और ढक कर दम पर हमें इसे पकाना है कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए। एकदम लो फ्लेम पर बिरयानी जब दम पर अच्छी तरह से पक जाए और फिर ढक्कन हटा लेते हैं। ये Mutton Biryani सर्व करने के लिए रेडी है। इसे आप दही वाले रायते के साथ, कचूमर या फिर सैलेड के साथ सर्व कर लीजिए। चटपटी मजेदार अलग से जायके वाली आज बनाते हैं मटन कीमा अफगानी की रेसिपी। चिकन अफगानी और मटन अफगानी की रेसिपी भी हमारे चैनल पर अपलोडेड है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। तो ये चटपटी अफगानी रेसिपी बनाने के लिए लेंगे Mutton का कीमा आधा किलो। इसे डाल लेते हैं एक पैन में। तेल डाल लेते हैं इसमें दो बड़े चम्मच भरकर। साथ ही इसकी डालेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। नमक कीमे के हिसाब का करीब एक छोटा चम्मच भरकर इसमें डालेंगे। पानी भी इसमें डाल देंगे आधा कप। अब सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे करीब 15 से 20 मिनट के लिए। Mutton सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे पका लेते हैं। ढक्कन हटाने के बाद अगर आप देखें कि थोड़ा सा पानी इसमें रह गया है तो फ्लेम को हम हाई कर लेंगे और ये पानी को सुखा लेंगे। पानी सूख जाए इसके बाद कीमे को हमें फ्राई करना है इसी तेल में। कीमे पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। कीमे को साइड में रख देंगे। हमें अब बनाना है मसाला। इसके लिए ग्राइंडिंग जार में डालेंगे दो मीडियम साइज की प्याज रफली चॉप की हुई। हरी मिर्चें इसमें चार से पांच डाल लेते हैं। हरी मिर्चें आप अपनी टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मुट्ठी भर के धनिया के पत्ते डंडियों के साथ डाल देते हैं। थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे ताकि ये मसाला अच्छी तरह से ग्राइंड होकर रेडी हो जाए। हरा मसाला रेडी हो जाए इसके बाद इसे साइड में रखते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए पैन में लेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर बटर, तीन बड़े चम्मच भरकर तेल भी इसमें ऐड कर लेते हैं। तेल बटर के साथ मीडियम फ्लेम पर गर्म हो जाए इसके बाद इसमें डालेंगे एक दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च, चार से पांच लौंग, तीन से चार डाल लेते हैं हरी इलायची। बस आधे मिनट के लिए खड़े मसालों को फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। जो हरा मसाला बनाकर रेडी है इसे अब इसमें डाल देते हैं। सारा हरा मसाला डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच सफ़ेद मिर्चों का पाउडर। सफ़ेद मिर्च की जगह काली मिर्च भी आप ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच डालना है गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे जीरे का पाउडर, आधा कप अच्छी तरह से फेंटा हुआ दही डालेंगे, एक चम्मच भरकर कसूरी मेथी का पाउडर या फिर कसूरी मेथी को क्रश करके डाल लेते हैं। चाट मसाला ऐड कर लेते हैं एक चम्मच भरकर। फ्रेश क्रीम ऐड कर लेंगे एक चौथाई कप या फिर आप घर के दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं। नमक बस मसाले के हिसाब का डाल देंगे। फ्लेम को बंद करके ही ये सारी चीजों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसमें कोई गुठलियां ना रहे, बस ये हमें ध्यान रखना है। सारी चीजें मिक्स हो जाए इसके बाद हमें इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर पकाना है बस पाँच मिनट के लिए। मसाला अच्छी तरह से पक जाए इसके बाद पाँच मिनट बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। कीमा जो रेडी है हमारे पास फ्राई किया हुआ, इसे डाल देना है। साथ ही इसके डाल देंगे तीन से चार साबुत हरी मिर्चें। ग्रेवी अगर ज्यादा पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसे मीडियम फ्लेम पर पक जाने देते हैं बस तीन से चार मिनट के लिए चलाते हुए। कीमा अच्छी तरह से मसालों के साथ पक जाए इसके बाद हम फ्लेम बंद कर देंगे। जलते हुए कोयले पर थोड़ा सा तेल डाल देंगे, ढक देते हैं इसे। दस मिनट तक रखेंगे इसे। अच्छा सा बढ़िया सा स्मोकी फ्लेवर आ जाए कीमे में, तब हम ढक्कन हटा लेंगे। तो बस ये चटपटा मज़ेदार अलग से जायके वाला मटन कीमा अफगानी रेडी है सर्व करने के लिए। तो आप इसे पराठा या रोटियों के साथ सर्व कर लीजिए।